इससे ज़्यादा सिंपल टेक्निक क्या हो सकती है कि आप एक गिलास पानी प्योगे और आपकी सारी इच्छाएं पूरी हो जाएगी दोस्तों मैं कोई मजाक नहीं कर रहा आज की इस वीडियो में मैं आपको इसी टेक्निक के बारे में बताने वाला हूँ जिसका नाम है Water Manifestation Technique इस टेक्निक में आपको हर दिन केवल एक गिलास पानी पीना है और वो पानी आपकी सारी इच्छाओं को पूरी कर सकता है इस टेक्निक का सही से इस्तमाल करने के लिए आपको इस वीडियो को पूरा एंट तक देखना होगा क्योंकि अगर टेक्निक सही नहीं होगी तो water manifestation काम नहीं करेगा आप अपनी इच्छा को सही से manifest नहीं कर पाएंगे Japanese scientist Dr. Emoto Masaru ने इस टेक्निक का पता लगाया था इन्होंने पानी पर research करना शुरू किया तो पता चला कि पानी में magnetic properties होती है जो आपकी feelings और emotions को आकरशित करने की ताकत रखती है पानी के छोटे-छोटे molecules हमारे feelings को अपने और आकरशित करते हैं जब आप पानी को अपने हाथ में लेते हैं हमारी body जिस energy state में होती है वही energy उस पानी के molecules में transfer हो जाती है और जब हम उस पानी को पीते हैं तब वही energy हमारे अंदर समा जाती है डॉक्टर इमोतो मसारों ने पानी की कुछ नमूने लिये और उनमें से कुछ नमूनों को क्रोध, गुसा, जलन, नफरत जैसी negative feelings के साथ एक गिलास में डाला गया और उन नमूनों को बरफ में जमा दिया गया उनकी रशना बदसूरत और बिखरी हुई पाई गई वही कुछ नमूनों को प्रेम और positive feelings के साथ एक गिलास पानी को बरफ में जमाया गया तो उनकी रशना सुन्दर हीमकणों में बदल गई Water Manifestation टेकनिक तभी काम करती है जब आपका अपने विचारों पर control होता है हमारे positive thoughts, positive words में बदलते हैं जो हमें positive action लेने पर मजबूर करते हैं और वही positive actions हमें positive result देते हैं तो सबसे पहले आपको अपने विचारों पर control करना होगा हर situation को positive तरीके से देखना होगा और water manifestation टेकनिक पर विश्वास करना होगा कि ये टेकनिक आपके जिंदगी में हर उस चीज को आखशित करेगी जो भी आप आखशित करना चाहते हैं चलिए इस टेकनिक को step by step समझते हैं step 1, glass इस टेकनिक को करने के लिए आपको एक glass चाहिए glass का material important नहीं है कांच, plastic, steel या किसी भी दूसरे material का glass आप ले सकते हैं या फिर आप पाने की बोतल का इस्तमाल भी कर सकते हैं step 2, focus जब सूरज की किरिणों को एक magnifying glass से एक जगा पर focus किया जाता है तब वहाँ आग लग जाती है इसी तरह से आपको focus करना है कि इस technique की मदद से आप क्या आखर्शित करना चाते हैं पैसा, प्यार, relationship, खुशी, नौकरी, business, सफलता या जो भी आप चाते हो सबसे पहले उस पर focus करो step 3, affirmation अब आपको अपनी इच्छा के मताबिक एक affirmation लिखना है अगर आप अच्छी सिहत की कामना करते हैं तो आपको लिखना है आज मैं स्वस्त महसूस कर रहा हूँ अगर आप पैसा कमाना चाते हैं तो आप लिख सकते हैं मैं बहुत सारे पैसे कमा रहा हूँ इस तरह के affirmation आप अपनी मर्जी से लिख सकते हैं लेकिन आपको ध्यान में रखना है कि आप जो भी affirmation लिखेंगे वो present tense यानि परतमान काल में होना चाहिए क्योंकि अगले step में उसे होते हुए आपको visualize भी करना है step 4 इस step में आप दो तरह को से manifestation कर सकते हैं पहला तरीका है कि पानी को एक गिलास में डालते हुए उस affirmation को बार-बार दोराना है और focus करना है कि जो भी आपकी इच्छा है वो पूरी हो रही है उसके बाद आपको उस पानी को पीना है आप उस पानी को दिन बर में थोड़ा-थोड़ा करके पी सकते हैं दूसरा तरीका है कि जिस affirmation को आपने एक कागच पर लिखा था एक गिलास में पानी डाल कर उस affirmation वाले कागच को उस गिलास में चिपका देना है और दिन बर उस पानी को पीते हुए अपने अंदर ये महसूस करना है कि आपकी इच्छा पूरी हो रही है आप जानते हैं कि ये टेक्निक काम कैसे करती है ये तो आपको पता होगा कि जिस उर्जा को हम इस ब्रह्मान की तरफ भेशते हैं वही उर्जा वास्तविक्ता के रूप में हमारे सामने आती है इसी प्रकार जब आप पानी को किसी उद्देश के साथ चार्ज करते हैं, तो आप उसके मलिक्यूल्स में उर्जा भेजते हैं, फिर जब आप उस पानी को पीते हैं, तब आप उसी उर्जा के साथ एकाकार हो जाते हैं, आप सभी को पता होगा कि हमारा शेरिर 70% पानी से बन पानी को पीते हैं तब आपका शेरिर उस एनरजी में चार्ज हो जाता है। उस पानी को पीते हुए आपको विश्वास करना है कि जो इच्छा आपने उस गिलास पर लिखी है वो पूरी हो रही है। और जब भी आप पानी पीएं तो खुश होकर पॉजिटिव फिलिंग्स क साथ और अच्छी चीजों को सोच कर पानी पीएं। हर रोज इस टेकनिक का इस्थमाल करने से आपको ब्रह्मान की तरफ से कुछ संकेत मिलने शुरू हो जाएंगे जो आपकी इच्छा को पूरी करने में मददकार हो सकते हैं। इस टेकनिक का इस्थमाल करने के साथ साथ ऐसे अफसर के तलाश करनी होगी जो आपकी इच्छा को जल्द से जल्द पूरी कर सके क्योंकि कोई भी manifestation टेकनिक तभी काम करती है जब आप उस चीच को आकशित करने के साथ साथ actions लेते हैं दोस्तो ये टेकनिक सच में काम करती है जरुरत बस इतनी है कि आप इस टेकनिक पर कितना विश्वास करते हैं इस टेकनिक के बारे में आपके क्या विचार हैं कमेंट सेक्षन में लिखिए और इसी तरह की वीडियोस को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें